बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं students media YouTube channel. Bihar B.Ed entrance exam 2023 वो तमाम छात्र छात्राएं जिन्होंने स्नातक की परीक्षा पास कर ली है या अभी हाल फिलहाल में ही स्नातक की परीक्षा दी है और उन्हें बीएड करना है, इंतज़ार में है कि बीएड का फॉर्म कब आएगा। तो हम बात करेंगे इस वीडियो में कि बीएड का जो फॉर्म आने वाला है या आना होता है हर साल, वो कब आता है, फॉर्म भरने की तारीख कब से कब तक के हो सकती है, उसके बाद से एंट्रेंस एग्जाम वगैरह कैसे होता है, हम बात करेंगे इस वीडियो में। और जल्द ही हम आपके आपको जो है कि दो से तीन दिन में आपको बताएंगे किस तरीके से आप, यदि आपका ऑनर्स से आ, कुछ मामलों में ये होता है कि आप बॉटनी ऑनर्स से या जूलॉजी ऑनर्स से या केमिस्ट्री ऑनर्स से, तो आप बॉटनी से बीएड नहीं कर सकते हैं, जूलॉजी से बीएड नहीं कर सकते। हालांकि कर सकते हैं, लेकिन हाँ आपको वहाँ पर जा कर के सब्जेक्ट का नाम चेंज हो जाता है। तो इस बात को दिमाग में नहीं लाइएगा। देखिए अगर हम आर्ट्स की बात करें तो साइकोलॉजी हो, फिलोसफी हो, म्यूजिक हो, प्राचीन भारत का इतिहास हो, इस सब से आपका बीएड नहीं होता है, मतलब कि एज ए ऑनर्स आपका बीएड नहीं होता है। लेकिन हाँ, इसमें एक कंडीशन होता है कि यदि आपके ऑनर्स से बीएड नहीं हो पा रहा है तो अपने सब्सिडरी से आप बीएड कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, यदि आपके ऑनर्स सब्जेक्ट से बीएड हो जा रहा है तो फिर आपको सब्सिडरी से मौका नहीं मिलेगा। हम आपको बोर्ड पर बताएंगे सब्जेक्ट वगैरह लिख करके कि यदि ये सब्जेक्ट आपका एज ए ऑनर्स है तो आप बीएड करेंगे तो किस तरीके से कर सकते हैं। कॉमर्स वाले भी बीएड कर सकते हैं, दिक्कत नहीं है, बीटेक वाले कर सकते हैं, बीई वाले कर सकते हैं, हम हर चीज़ एक्सप्लेन करेंगे, बस हमको दो तीन दिन और वक्त दीजिए। चलिए इसमें देख लीजिए, ये आप देखिएगा तो ये दैनिक जागरण की रिपोर्ट है और ये उनतीस तारीख को नहीं अट्ठाईस जनवरी को आपको मुजफ्फरपुर साथ ही दरभंगा के दैनिक जागरण में ये रिपोर्ट मिल जाएगी। तो इसमें कहा गया है कि पंद्रह जून तक सीईटी बीएड की होगी परीक्षा, जुलाई में नामांकन। कुछ छात्र छात्राएं ये जो सीईटी है इसको देख करके मत कि आश्चर्य हो जाइए कि ये सीईटी क्या है। सीईटी मतलब कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है और ये एक टेस्ट बीएड में एडमिशन के लिए बिहार में एक ही होता है जो कि सबके लिए कॉमन होता है, इसलिए इसको सीईटी यहाँ पर ऐड किया गया है। वही बीएड एंट्रेंस टेस्ट मान के चलिए, और सीईटी जैसे ही आएगा तो मानिए कि हाँ ये सबके लिए कॉमन है, इसलिए सीईटी लगा हुआ है। अब देख लीजिए यहाँ पर हम कहें तो बिहार के जो तमाम जो कॉलेज है बीएड कॉलेज, देखिए तीन सौ तैंतालीस बीएड कॉलेज है, जिसमें से दस सरकारी है, जिसमें से सात में एडमिशन सरकारी में हुआ, बाकी प्राइवेट कॉलेज मान के चलिए और जो सेमी गवर्नमेंट होता है अर्ध सरकारी, उसको मान करके आप चलिए। देख रहे हैं तीन सौ तैंतालीस बीएड कॉलेज में सैंतीस हज़ार सीटों पर नामांकन के लिए पंद्रह जून तक bihar b.ed entrance exam 2023 वाली आयोजित कराई जाएगी। सभी प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। आप देख पा रहे हैं इसके बाद पंद्रह जुलाई तक सत्र तेईस से पच्चीस में नामांकन भी पूरा करा लिया जाएगा। मतलब कि आप हम कहें तो पंद्रह जून तक आपको एग्ज़ाम ले करके रिजल्ट दे करके सारा चीज़ कर लिया जाएगा। उसके बाद से जब एडमिशन, क्योंकि एग्ज़ाम देने के बाद रिजल्ट जब एंट्रेंस का आता है तभी ना आप एडमिशन लीजिए किसी भी यूनिवर्सिटी में, तो वो एडमिशन की प्रोसेस भी कहा जा रहा है कि पंद्रह जुलाई तक पूरा कंप्लीट कर लिया जाएगा। आप देख पा रहे हैं अब फॉर्म कब आएगा, तो इसमें कहा जा रहा है कि फरवरी के प्रथम सप्ताह में राज्य स्तरीय प्रवेश परीक्षा का शेड्यूल जारी कर ऑनलाइन आवेदन, परीक्षा की तिथि, परिणाम एवं अन्य जानकारी साझा कर दी जाएगी। मतलब कि फरवरी फर्स्ट वीक में आपको बता दिया जाएगा कि क्या आप किस तरीके से कब से आवेदन करेंगे, आपका बीएड एंट्रेंस का सिलेबस क्या होगा, कब तक क्या आप फॉर्म भर सकते हैं, एंट्रेंस का रिजल्ट कब आएगा, उसके बाद से एडमिशन का प्रोसेस क्या होगा। लगभग 12-13 पेज का लिस्ट जारी होता है, तो उसमें हर चीज़ पता चल जाता है। तो आप देख पा रहे हैं, कहा जा रहा है कि फरवरी फर्स्ट वीक में सारी डिटेल्स आपको दे दी जाएगी, तो आप लोग इंतजार कीजिएगा, फरवरी फर्स्ट वीक में आके हम आपको बताएंगे। अब देखिए, ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी को लगातार चौथी बार बिहार बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा व एंट्रेंस एग्जाम 2023 के लिए राज्य नोडल केंद्र नामित किया गया है। मतलब कि इस बार भी बिहार की किसी भी यूनिवर्सिटी में आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो एंट्रेंस एग्जाम मिथिला यूनिवर्सिटी ही लेगी, उसके बाद किसी भी यूनिवर्सिटी से आप बीएड कीजिएगा, पहले एंट्रेंस वहां पर देना होगा। अब देख पा रहे हैं कि दो वर्षीय बीएड प्रवेश परीक्षा आयोजित करने के लिए मिथिला विश्वविद्यालय को अनुमति प्रदान की गई है। इसके तहत इस बार भी आवेदन की प्रक्रिया से लेकर के प्रवेश परीक्षा, देखिए मिथिला यूनिवर्सिटी सिर्फ क्या करेगी तो आवेदन की प्रक्रिया, एंट्रेंस एग्जाम, आपका काउंसलिंग और नामांकन तक, मतलब कि आपको बिहार की किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, एडमिशन तक उस यूनिवर्सिटी में करवा देगी मिथिला यूनिवर्सिटी। और जैसे ही आपका एडमिशन हुआ फिर मिथिला यूनिवर्सिटी से कोई लेना देना नहीं रहेगा, जिस यूनिवर्सिटी में आपका एडमिशन होगा उससे लेना देना रहेगा कि बीएड फर्स्ट ईयर का फॉर्म, एग्जाम, रिजल्ट वगैरह, वो मतलब कि एंट्रेंस से लेकर के ये आपके किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन करवाने तक मिथिला यूनिवर्सिटी काम करेगी। हम आपको हर रिपोर्ट करेंगे, आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। आप देख पाए। और भी दो लाइन में नीचे दिया गया कि पिछले 3 बार से बीएड में नामांकन की प्रक्रिया मिथिला यूनिवर्सिटी की ओर से ही कराई जा रही है या कराई गई है। आप देख पा रहे हैं चौथी बार है, तो आप देख पा रहे हैं ये सभी चीज़ें हैं कि आपको फरवरी फर्स्ट वीक में आपको हर चीज़ पता चल जाएगा और 15 जून तक सारी चीज़ें कर ली जाएगी। देखिए आमतौर पर होता क्या है, आमतौर पर कि एक महीना तक फॉर्म भरने का डेट रहता है, यदि मार्च में डेट आएगा तो अप्रैल तक डेट रहेगा और मई में एंट्रेंस एग्जाम हो जाएगा और 15 जून तक रिजल्ट वगैरह भी आ जाएगा एंट्रेंस एग्जाम का। आप देख पा रहे हैं, हम बताएंगे आपको हर चीज़, आप लोग चैनल से जुड़ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शुरू को देखने के लिए।